हेलो बच्चों, सो एलन ऑनलाइन प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। So brainstorm the daily challenge जो सीरीज चल रही है उसमें डेली क्वेश्चन आपको दिया जाता है और उसका Solution अगली वीडियो में आपको मिलता है। तो जो क्वेश्चन यहाँ पे आज दिखाया जा रहा है वो कल के जो वीडियो में दिखाया गया था। I hope सारे बच्चे सॉल्व करके आए होंगे। जिनसे हो गया है वो आज चेक करेंगे और जिनसे नहीं हुआ है तो उसका Solution आपकी आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन हमारा कुछ इस प्रकार से था, if x1 and x2 where x1 less than x2, मतलब x2 बड़ा है x1 से, are two values of x satisfying this following equation। अब इक्वेशन थोड़ी भयानक सी हमें दिख रही है, इसको हमें एक बार देखना है, डिकोड करने की कोशिश करेंगे। Then find the value of integration of this, इसका इंटीग्रेशन निकालना है। तो सारी कहानी आप देख सकते हो कि x1 और x2 पे डिपेंड करती है। तो ऑब्वियस बात है, सबसे पहले हम इक्वेशन को डिकोड करेंगे, उसके बाद x1 x2 की वैल्यू आएगी, तब जाके ये सेकंड वाला पार्ट जो होगा ऑन होगा। तो आप देख सकते हैं एक मल्टी कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन था जो कि JEE Advanced का फेवरेट रहता है हमेशा, क्योंकि हमेशा वो मल्टी कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन को ज्यादा प्रीफर करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले एक बार इसको करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले ध्यान देखें, ये एलएचएस साइड में हमारे पास लिखा हुआ है two times of x square plus one divide by x square plus mod of one minus x square, ये mod close and whole mod is equals to, ये ध्यान से देखें मैं फोर को मल्टीप्लाई कर रहा हूं, तो clearly we can see that four का अपन मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या चीज आ जाएगी, ये हमारे पास आ जाएगा सिक्स और ये टू पावर टू यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हमारे पास आ जाएगा minus of two x square, two power two यहाँ पे मल्टीप्लाई किया तो ये हमारे पास आ गया माइनस वन और minus two power two, clearly we can see that इसको मैं लिख पाऊंगा two power x square plus one. तो ये मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास बन रहा है। इसको और भी हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो इसको हम ऊपर लेंगे, इसको नीचे ले जाएं तो सिक्स माइनस ये हमारे बना two x square minus one plus नीचे इसको ले गया तो ये आ रहा है two x square minus one. तो ये आर एच एस साइड में बना और एल एच एस साइड में अभी भी वही बरकरार है जो हमने लिखा था, x square plus one divide by x square plus mod of one minus x square mod whole mod. अब आप ध्यान से देखिए एलएचएस की वैल्यू को अपन ऑब्जर्व करने की कोशिश करते हैं तो x square plus one by x square जो कि पॉजिटिव है, तो m greater than G M से हम देख सकते हैं इसकी वैल्यू जो होगी वो ग्रेटर देन इक्वल टू फोर होगी। इसकी वैल्यू जो कि मॉड है हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो रहेगा, तो ये बोलना गलत नहीं होगा कि एलएचएस की जो वैल्यू होगी वो always greater than equal to four होगी। ठीक है, तो एलएचएस की वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू फोर होगी। सिमिलरली छह तो एक कांस्टेंट है, minus of two power x square minus one plus one by two power x square minus, again हमने a m greater than G m greater than equal to G M इसमें लगाया तो ये दोनों पॉजिटिव क्वांटिटी है, तो ये ग्रेटर देन इक्वल टू टू आ जाएगी, तो ये ग्रेटर देन इक्वल टू टू आएगी, तो ओवरऑल जो आर एच एस साइड होगा हमारा Overall RHS side will be less than equal to four. अब देखो बड़ी विचित्र स्थिति यहाँ पे पैदा हुई है कि एलएचएस बोलता है कि वो हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू फोर रहना चाहता है और आरएचएस बोलता है कि वो लेस देन इक्वल टू फोर रहना चाहता है। अब दोनों की बात हमें सुननी पड़ेगी अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व होना है तो। तो हम देख सकते हैं वो एक ही कंडीशन में सॉल्व हो सकता है जब ये दोनों इक्वल हो which is equals to four. तो हम देख सकते हैं दोनों इक्वल फोर कब होंगे, जब ये जीरो हो जाएगा। तो आगे की कहानी कुछ इस प्रकार की कि mod of one minus x square अगर वो खुद जीरो हो जाए तो यहां से हम देख सकते हैं one minus x square equal to zero हो जाएगा, तो x की वैल्यू हमारे पास प्लस माइनस वन दो आ जाएगी। अब कौन एक्स वन होगा कौन एक्स टू होगा वो भी क्वेश्चन में यहाँ पे स्पेसिफाई कर रखा है कि एक्स टू जो है वो बड़ा वाला है, तो clear clearly x two is equals to one and x one is equals to minus one, ये वैल्यू अपने पास आ गई। अब अपना सेकंड पार्ट यहाँ पे ऑन हो जाता है which is equals to x one plus x two, ठीक है। तो क्वेश्चन में एक बार फिर से लिख देता हूं, x one plus x two three x two minus x one fractional part of x power four, और यहां पे देख सकते हैं one plus one plus greatest integer of this fractional part of this one plus fractional part of x, और ग्रेटेस्ट इंटीजर यहाँ पे क्लोज हो जाएगा और ये और ये पूरा dx, ये इसके मल्टीप्लिकेशन में यहाँ पे चल रहा है, कुछ इस तरह का सवाल है, ठीक है। और यहाँ पे लिख रखा है कि ये जो जी I F को जो है डिनोट करता है और ये वाला पार्ट जो है हमारा फ्रैक्शनल पार्ट को डिनोट करता है, ठीक है। अब हम सबसे पहले यही करेंगे कि x1 और x2 की जो वैल्यू आई वो यहाँ पे सब्सटीट्यूट किया जाए। तो यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये तो बनेगा जीरो, और यहाँ पे हम देख सकते हैं वन वन, तो ये तो फोर बन गया, और fractional part x by four ये चीज यहाँ पे चल रही है, one plus G I F of tan of fractional part of x one plus fractional part of x, और यहाँ पे मैंने जी I F को क्लोज कर दिया है और डी एक्स। अब ध्यान से देखें आप, सबसे पहले इस वाले पार्ट को मैं ऑब्जर्व करने की कोशिश करता हूं कि सर ये वाले पार्ट का हाल यहाँ पे क्या होगा। तो ध्यान से देखें, fractional part of x one plus fractional part of x, ठीक है। इसको और सिंप्लीफाई अपन कर सकते हैं, दोनों में मैंने प्लस वन और माइनस वन किया तो clearly we can see that ये आ जाएगा one minus one divide by one plus fractional part. And as we know that fractional part की जो रेंज होती है बच्चों वो जीरो से ओपन वन होती है, तो अब जीरो रखोगे तो ओवरऑल ये कितना आ जाएगा, जीरो रखेंगे तो वन माइनस वन जीरो और क्लोज होगा क्योंकि फ्रैक्शनल पार्ट पे भी क्लोज होता है। ओपन वन, ओपन वन रखोगे तो one by two, one minus one by two, तो clearly we can see that इसकी जो वैल्यू आएगी किसकी, fractional part of x divide by one plus fractional part की वैल्यू जीरो से वन बाई टू आएगी। अब उसके ऊपर टेन लगा हुआ है, ये तो हमें समझ में आता है कि टेन जीरो की वैल्यू तो जीरो होती है, राइट, वन बाई टू। अब वन रेडियन की वैल्यू अप्रोक्स अपन लेते हैं फिफ्टी सेवन डिग्री। अब fifty seven degree divide by अपन टू करेंगे तो around we can see that twenty three degree point में आ जाएगा। And we know that tan forty five degree कितना होता है, वन होता है। तो क्या ये कहना सही होगा कि tan of fractional part of x divide by one plus fractional part of x की वैल्यू लेस देन वन आएगी जब ये वाला पार्ट जीरो से वन बाई टू के बीच में आएगा। तो बिल्कुल ये कहना उचित होगा, ग्रेटर देन जीरो तो होगा, ऑब्वियस बात है, लेकिन लेस देन वन भी यहाँ पे होगा। अब इसका आप जीआईएफ लोगे, इस वाले पार्ट का अपन जीआईएफ लेंगे तो we can see that GIF of fractional part of x one plus fractional part of x ये आ जाएगा जीरो। तो ये तो काफ़ी हमारे लिए इजी साबित हो गया कि ये वाला पार्ट ही जीरो हो गया जो डरावना लग रहा था। अब हमारा क्वेश्चन सिर्फ इतना रह गया है, जीरो से फोर इंटीग्रेशन करना है और fractional part x by four यहाँ पे लिख रखा है और डी एक्स है बस। अब आप ध्यान से देखें, लिमिट जो है वो x जीरो से फोर है, तो x बाई फोर कहाँ से कहाँ तक होगा, जीरो से वन होगा। तो हमें यह भी पता है अगर फ्रैक्शनल पार्ट जीरो से वन की कहानी को बयां करता है तो उसकी डेफिनेशन को किस तरीके से हमें ओपन करना चाहिए। तो आपको इस तरह का ग्राफ जो है पता रहेगा फ्रैक्शनल पार्ट का। तो हम देख सकते हैं कि सर अगर x की वैल्यू जीरो से वन के बीच में है तो ये सिर्फ y बराबर x खुलता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं कि जीरो फोर रखोगे तो वन, तो ओवरऑल ये जीरो से वन है, तो ये डायरेक्ट x बाई फोर खुलेगा। तो जीरो से फोर में फ्रैक्शनल पार्ट खुद x बाई फोर हो जाएगा। और अब हम देख सकते हैं वन बाई फोर ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, और लिमिट अपन को सब्सटीट्यूट करनी रहेगी जीरो से फोर। तो हम देख सकते हैं ये आ जाएगा वन बाई एट, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन माइनस जीरो तो जीरो हो जाएगा, तो answer is coming out to be two. तो टू जिन बच्चों का यहाँ पे आंसर आया था वो यहाँ पे करेक्ट है, जिनका नहीं आया था वो देख लीजिए कहाँ पे आपको गड़बड़ हुई। तो हमेशा ध्यान रखिए JEE Advanced में इसी तरीके से देखो पूछा जाता है कि मल्टी कॉन्सेप्ट के किस तरह से क्वेश्चन हम सॉल्व कर सकते हैं। हो सकते हैं वो दिखने में थोड़े से डरावने हो, लेकिन आप सॉल्व करोगे इजीली, मैथमेटिकल इक्वेशन को ध्यान से रखोगे तो वो काफ़ी ईजी आपके लिए हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में इतना ही, और Brainstorm the daily challenge में आपका जो नेक्स्ट चैलेंज है वो रहा आपकी स्क्रीन के सामने। Thank you.